हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बेसन का हलवा और इसे बनाने के लिए मैं बिल्कुल अलग तरीके का इस्तेमाल करूँगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी बेसन और ये तीन से चार चम्मच शक्कर, तीन चम्मच घी, गाय का घी लिया है मैंने, और पानी। तो सबसे पहले कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देना है और उसमें डाल देना है तीन चम्मच घी। तो ये मैं इसमें घी डाल रही हूँ और अब इसमें डालना है ये बेसन और हमें इसे भूनना बिल्कुल भी नहीं है। बस अब मैंने इसमें डाल दिया शक्कर। तो इसमें मैंने चार चम्मच शक्कर डाल दी है और अब इसमें मैंने डाल दिया है ये डेढ़ कटोरी पानी। तो एक कटोरी बेसन में करीबन दो कटोरी पानी डल जाएगा। तो अभी मैंने डेढ़ कटोरी डाला है, आगे आधी कटोरी और इसमें ऐड करूँगी। तो अब इसे इस प्रकार से चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स न रहे, गांठ न रहे, इसलिए इसे इस प्रकार से चला लेंगे। और गैस की फ्लेम तो बिल्कुल मीडियम पे रखनी है। ये देखिए, इस प्रकार से चलाने से बेसन में गांठ नहीं पड़ती है और वो स्मूथ हो जाता है। ये देखिए, मैंने बीच में वीडियो कट कर दिया था, इस स्किप कर दिया था ताकि वीडियो लंबा ना हो ज़्यादा। तो ये देखिए, इस प्रकार से इसे हिलाते रहना है और अब इसे मैं ढाँक दे दूँगी और इस प्रकार से इसे पकने देना है। पाँच से दस मिनट के बाद फिर इसे चला देना है। इस प्रकार से चलाते रहना है बीच बीच में। और अब इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ, करीबन आधी कटोरी। पहले मैं डेढ़ कटोरी पानी पहले डाल चुकी हूँ, तो ये टोटल दो कटोरी पानी इसमें लग गया है। मतलब एक कटोरी बेसन में दो कटोरी पानी लगेगा। अब इसे पूरे अच्छे से मिलाने के बाद इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर पकने देना है। गैस की फ्लेम जो है सिम पे रखना है, मीडियम फ्लेम पे, सिम पे बहुत अच्छे से हलवा बनके पक जाता है। ये देखिए, बढ़िया पक चुका है हलवा। इसे अच्छे से एक बार हिला लेना है ताकि अगर जो नीचे थोड़ा सा चिपका सा हो गया, जला तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि मैंने गैस की फ्लेम बिल्कुल सिम पे कर रखा था। ये देखिए, हलवा बनके रेडी है। अब इसे आप dry fruits से डेकोरेट कर सकते हैं, सजा सकते हैं और इसे सर्व कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस प्रकार से बहुत ही आसान तरीका है। आप इस तरह से बना के देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसा लगा।